जी दोस्तो तो गुड मॉर्निंग और अभी हम चलती है अपने रूम से हमने रिशाइड किया है केदारनाथ जाने का तो अभी मिलते हैं आप से आगे चल कर आश्ते बें कुछ नहीं चीजों के साथ राजफिर मॉर्निंग व्यू दिखाते हैं अभी आपको कर दोस्तो अब हम चलती है केतारनाथ जी के दर्शन करने के लिए तो आज का सबर का भी रोमांचक्यों करने वाला है जैसा जैसा हमारे साथ रोपान चक होगी आपके साथ भी शेयर की जाएंगी वोट बाकी चलो आके देखने हैं चलकर अभी क्या क्या देखने को मिलता है यह मारे साथ तो अभी हमों किमट से निकल चुके हैं तो सबसे पहले पढ़ेगा गुप्त कासी तो दोस्तों अभी एक बहुती सुंदर नजारा देखने को मिला है जिसे कर रहा हूं सेर तो देखिए सबसे पहले तो इस गंदगी के बारे मैं कहना चाहूंगो कि इसकी सुंदर्ता को जो खराब कर रही है वो सबसे पहले गंदगी है कि आपे आने वाले जो टूरिस्ट भा लाए क्योंकि यह जो इतनी सुंदरता है उनको सबको बेकार कर देता है यह देखिए कितना सुंदर नजा रहा है और जो एक कचरा नहोंता तो कितना सुंदर लगता अब यहां पर बैठके अराम से कुछ पल भीताए जा सकते थे अगर यह कचरा नहोंता तो दोस्तों अभी हम पहुँच चुके हैं गुप्त कासी और यहां पर हम कर रहे हैं नास्ता यानि कि पेट पूजा क्योंकि बाइक में पैट्रोल डल गया था अब हमारा पेट भी कुछ कह रहा है कि बाई मैं भी इस दुनिया में हूं सुबह का नास्ता कर लेना चाहिए और बाकी यहां से के दानाच जी कितने हैं दिखाता हूं अभी यहां से के दानाच जी है 47 गोरिकुंड है 33 तो दोस्तों यह देखें लंबी कतार ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है आज यहां पर और इसके साथ एक सुन्दर ना जारा दिखने के लिए मैं यहां पर रुकता तो आप लोग भी देखिए और चलते हैं और नजदीक से दिखाता हूं इसको चल गया आपको आपको तो दोस्तों यह वह जर्णा वोटर फॉल इसका नाम है सिंगस्त फॉल सिंगस्त जर्णा तो दोस्तों अभी कमसा कम एक किलोमेटर तक का तो यह लाइन हम पीज़े छोड़ा यह और अब देख रहे होंगे रास्ता तो इस वज़े से जो है यहां पर जाम लगा हुआ है कि यहां पर लेंड से लाइंड हो रहती है और पुराना फिल जो है यह वाला पुल यह भी सिंगल है और इधर नहीं पूल का निर्मान चला हुआ है कि यह जो आप देख रहे हैं यहां पर तैस नैस वपड़ा है ना यह जो कभी वाद हो जारते राप में आप पताई थी यह सब तंपर वागारा उसी के पुड़े हैं कि सब यहां पर पूरा यह स्टोन करेशर वगारा जो भी ते सब तक खतम हो गया था है तंपर वगारा उल्टे होगा पुड़े है और यह डायरेक्ट रोड़ कुए अगर ताजी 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 मतलब अगर ताजी अब ही आल में हुई है आज कल में ही है अजी तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं सून परियाग और सून परियाग में अब यहां पे सबसे पहले हमारी पाइक जो हैं वह पार्किन में खड़ी कर दी गई हैं क्योंकि यहां अब है अपना वान ले जाने नहीं देते हैं यहां के लोग मतलब गोर्मेंट द्वारा आगे गोरी कुंड में पार्किंग वगएरा कि तो यहां से हमें बाइट टैक्सी जाना पड़ेगा गोरी कुंड के लिए यहां से टैक्सिया मिलती हैं जाने के लिए तो लाइन में लगे हैं तो दोस्तों अभी हम सब टैक्सी में बैठ चुके हैं और टैक्सी का किराया है पचास उरुके पल सवारी अल्कि होया भारी पचास उरुके सवारी तो दोस्तों अब हम कर चुके हैं गोरी कुंड में परवेश यहां से पध्यातरा स्टार्ट होती है लेकिन हमारी पध्यातरा पिछले एक किलोमेटर से शुरू करती थी जाम की वज़े से तो चलिए तिखाते हैं आपको वैसे यहां पर गोरी कुंड में जो इस नान के लिए सुदु बताया जाता है यहां पर माता इस नान किया करते थी दिखाते हैं चलो तो दोस्तों यह वाप कुंड जो अद्बुचमतकार के लिए जाना जाता है जिसका यह नहीं पता कि पानी कहां से आ रहा हि कहांसे नहीं इस तरह बेंड़ा पाणी बैता है और साइड में यहां पे यहां पर हमें सचोग इस घंटे गरम पानी रहता है यह देखिए तो दोस्तो आकिकर अब यहां से यात्रा कर दीके यह सुरू जय बाबा के दानाथ तो दोस्तों तो दोस्तों करा वड़ा आप देख सकते हैं मेरे पीचे वीड कितनी वीड है और यहां से आपको खिचर में मिल सकते हैं उपर जाने के लिए लेकिन मैं तो यह सेज़स्ट करूँ हुआ कि जब भगवान के पास आने का कष्ट करना ही है तो क्यों इन जीवों पर अत्यचार करना खुद पर वरोसा रखे और पैदल चले लो भाई जो कहा रहा था मगत्य चार हो रहा वह दिखा रहा यह देखो यह लग रहा भाई मरने तडब तडब के लिए जिम्मेदार आदू इसका बुरा लागा लागा तो भाई यह वह चीज है जो मैं भी थोड़ी देर पहले बता रहा था कि इनकी बत्ते चार हो रहा है अब यह देख लो कुद के आला थोड़ी है वीचारा तडब तडब के दम तोड़ रहा है अब इन्हें सरकार वगएर अभी कुछ कुछ नहीं कहती है यह पर पाबंदी लगए और यह देखें कैसे कंद्र पर बैटके जा रहे हैं इनसान के ऊपर इनसान को दोस्तों अभी रास्ते में रुके हैं कुछ द्रिंक भी करते हैं मतलब यह दो निम्बू पानी वगएरा यह खीरा वगएरा लेंगे कुछ कर rasa se rap. अधा को मिलते रहेंगे आपको threats कम बनेशे चोटी चोटी दुखाने आपको रास्ते में विलेंगी। कि पाई कैसा राम सलेट का जा रहा हिए तो में इनसान के ऊपर इंसान वह दर आता है और यहले कमाने जा रहे हैं है तो दोस्तों अभी हम चार किलोमेटर सम्तिंग यात्रा कर चुके हैं और एक और नजारा देखने को मिला है संदर तो रास्ते में आपको ऐसे से नजारे देखने को मिलेंगे जहां पर पहुती अच्छा लगता है मन को सकून मिलता है तो वैसे दोस्तों पहले साल के मुकाबले इतनी पकावन होनी पाई पहले साल सब्सक्राइब और अच्छी तरीके है और इस साल और अच्छी तरीके है त्यात्रा हो रही है कि यह बीच में छोटे-छोटे रैस्टोरेंट कि यहां पर थोड़ा बहुत भीच राम भी कर सकते हो आप लोग करने के बाद जो हमारे दोस्त हमस्या लग हुए थे हमें मिल चुके हैं बाकी मैं एक चीज़ नोटिस कर रहा हूं एक तो यहां पर रास्ते में जो गंदगी है वो यह जो गोड़े खिच्चर हैं इनकी वजह से हैं दूसरी बात एक बार और यही बोलना चाहूंगा कि जेतना हो सके इनका इस्तेमाल ने करें क्योंकि यह इनके उपर जो अत्के चाल रहा है यह आप लोगों की आत्मे है अगर आप लोग नहीं यूज नी करोगे तो यह नोर्मली बंद होंगे और यह पानी उपर से आता हुआ अधर ऐसे होता हुआ गयर आई दीख भी नी रही है नीचे वाई कि जा कहारा है अधर आधर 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 अधर आधर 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 लों में कि द currency का आधर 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 कर और हमका है कि म的 लुए बूा है ॉच है और आधर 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 के तनसाह umै घcko है वह कि थ mound नल rivalना कि झां यह और यह पिल्कुल सुन्दर ना जा रहा है और साथ में यह देखिए ऐसे अद्बुद्ध जन्ने कापी देखने को मिलते हैं यहां पर लो भाई एक और अत्या चार विचारा एक और गया अपनी जान से अर्देख को किस तरह कीचरे हैं सब्सक्राइब देखो भाई क्या दुर्गती हो रही है तो दोस्तों आखिरकार हम पहुंच चुक है राम बाड़ा यह वो जंग है जहांसे दो रास्ते यह राइट में आपदा के बाद नया रास्ता बनाता जो कि इस पूल से होते हुए ऐसे होते हुए जाता है प्लेट वाला यह वाला बाकी जो रास्ता जाता है सिधा पुराने वाला यह थोड़ा कम भी पड़ता है लेकिन इसकी चड़ाई थोड़ी आड़ है पर हम इसी से जाएंगे तो दोस्तों मेरे सामने जो जंग्या है यह वो राम बाड़ा जो अब कोई नाम निसान तक नहीं बचता है यहां पर तो दोस्तों अभी अभी मेरी साथ एक पंगा हो गये था पीछे जब मैं मरे वे गोड़े की घचर की वीडियो बना रहा था तो उन्होंने मुझे देख लिया और बाद में मेरे पास यह कट्टे होगा पीछे आए कि इस और उनके साथ मैंने ब convention को बूले वीडियो डिलिट नी होगी तो अभगा पेसे देते हैं यह करते हैं तो मैंने बोलेبةप को पैसे दो कम तका मिनकी पैजातनाव पर नहीं १।오गा बोत इनके पाराम यहीं सोचो तो उन्हें करते होगे नहीं हम जाने नीं देगे सारे तो यह चला हुए सिस्टम भाई यहाँ पर सबसे वेकार सिस्टम के दाना सड़े आठ किलोमीटर रप्ष दोस्तों यह चले हुए सोटकट अपना ही जा रहे हैं वैसे पड़ता जोरी है इन पर चलका लेकिन यह सोटकट है कि सोटकट का देखो गए कितना फायदा कहां से कहां तो साथ में मोसम देखो कर दोस्तों एक शोटकट और दुनिया उदर से और हम इदर से है यह सोटकट है है यह सोटकट है यह सोटकट हो भाई निच्च दो कुद दीख ही नी रहा है यह सोटकट ने बुला दे चलो वह चीच छोड़िए आप नजारे देखिए बाद लो में क्या मुआसम है आज है ऊपर आश्मानी चैंट नहीं चड़ते टाइम सोटकट प्रोब्लम दे उतरते टाइम हां जी जी कहां से उंकल जी गुज्राथ अम्रली आप यूपी जी यह है बाई हम इस एज में हिम्मत आ रहेंगे तो इन अंकल जी से सीखो बाई कुछ जो गोड़े बेश बैठके अत्यचार कर रहे हैं इन से बड़ी बड़ी एज के अंकल अंटी आते हैं बहुत मिले भी है में रास्ते में तो दोस्तों अभी एक शोटकट और वाई तो सोटकट शोटकट ही रहागी हम भी पकड़ते जा रहे हैं सुनने में आ रहा है कि यहां से बेड़ दो किलो मिटर कम हो जाता है देखिए चलो यह देखिए जहां से अंगरी है वहां से होते हुए यह उपर फिर वहां से तब जाके वहां पर निकलेंगे जहां मेरी फिंगर है और अब हम यहां से नीचे जाते हो यहां से डारेक्ट वहां और हमें जाना है वहां से क्रोस और यह दर देखिए को गाउं कहां पर बसावाय है जाहँ जया जाओिए झाल को वहां से जाजैंगे नीचे को экिकलेंगें जाओटभेति.. जाओए़ झाल को दो चल्वारा लाटपकाएब उना जाओ़ईएख पाल कर दो इंगरा है? सूचकुट में भाई खड़ी चड़ाई है बिलबूल पर लेगा भोले नात कनो चड़ते रो रुकने का नहीं पुस पर आज और जुगने का नहीं देखो भाई वहाँ सफेद पाड नजर आ रहे हैं वहाँ जाना है और पाड का तमनी और और वह देखे जो पहले बादल दिखाईते वें कितने नीचे रह चुके हैं एक सोफ्टकाट फेड़ने जर आ रहा है और यह देखे भाई बाबा और दादीची दोनों कितनी बड़ी एज के और कैसे नंगे पाउं यात्रा कर रहे हैं अरो एक यह लोग है वाई जो मज़े से लोगों के कमा रुपए खिच्चर के ओपर बैठे हैं भाई यात्रा के साथ साथ एक सबसे बड़ा में मकसद यह है जो चीज़ सबसे पूरी लगी वो यह है तो दोस्तों आखिकर बेस के में पहुंच चुके हैं और मेरे का इतना स कूंट मिला है सारी धकान ओट्रमेटिकली दूर क्योंकि मादेव नजदीक तो अट्रमेटिकी सरीर नोर्मल हो गया है चलो दिखाते हैं आपको में तो दोस्तों यह यहां का बेस कैम्प और चौप पीछे देख रहे होंगे वर्प के पाड़ यह देखिए क्या सुन्दर जा रहा है और मंदीर के पाज आगे तो यह रच्छों में क्योंकि एकदम मंदीर के जश्ट बैक साइड में है तो दोस्तों बेस कैम से आगे चलके एंट्री हो चुकी है और हम है पहुंच चुके हैं है है ली पैड़ पे और हैली पैड मेरे सामने है विलूब दिखा देत है बाई है अलीबॉप्टर और इधार है हमारे महादेव जो बस बहुत जल्द नजर आने वाले हैं और नजर आपी रहे हैं जो यह सामने लाइट नजर आ रही है यह मंदीर की ही है तो दोस्तों पहुंचते पहुंचते हो चुका है अंदेरा क्योंकि यहां चला हुआ है काम और उसकी हुझे से इधर उदर को राक्ता डायवर्ट किया हुआ है और आर्पी चली हुई है चली करते हैं तर्शन क्या चाया है तर्शन क्या चार्ट प्राट लग रही है क्या हुआ है क्या है क्या है बनाज था प्राट प्राट है तो दोस्तों अभी हम लगें लाइन मेरे और यह आरती के बाद और यह मंदिर के बाहर करना जा रहा है जा डाहर के बाहर है त बाहर कैते व हमै अलगे तान मुझे आंडियम्याराश तो दोस्तो यह है वह पत्तर जिसनने मंदिर की रख्सा की थी भीम्चिला के नाम से जाना जाता है और यह पिलोगल जस्ट यहाँ पर मंदिर के नीचे एक तंप पीछे, राक साइड में a तो दोस्तों अभी यहां पर मंदिर पर दर्शन करने के बाद अब हम चल दिया है बाबा बेरोनाजी के दर्शन करने कि कि सुबह हमें जल्दी निकलना है तो सोचा भी रात कोई आगे की चड़ाई करेंगे पूरी ठीक है बाकी अच्छे से दर्शन मतले दर्शन हो गए है अच्छे से फोटोग्राफ या वीडियो नहीं हो पाए क्योंकि भीड ही इतनी जादा थी कुछ अच्छे से नहीं दिखा पाया तो कोशिस करूंगा भी जब पूजा वगयरा खतम हो जाएगी आरती उसके बाद कोशिस करेंगे ज़ बाद कर दू में में हो जब हो कि इतनी हो जब सिह पाई कि जाइडिगे आरती बादिक भीँग minutes कि यह जैवाद तो दोस्तों आखिरकार यह बाबो भैरोजार जी के मंदिर पहुंच चुके हैं मैं खुद दो साल लगतार आने के बाद यहाँ पर दर्शन करनी पाया था लेकिन इस बार सोच के चलेते और बाबो ने बुला भी लिए और यह यहाँ पर बाबा भैरोजार जी का मंदिर और जो पीछे आपको लाइट नजर आ रही है वो वहाँ पर बाबा लिक्रिदार ना तो दोस्तों बारिशने के साथ साथ मुसम घराब है और उपर से धुंद और को रहतना है कि कुछ भी नजर नहीं आ रहा तो मैं सच बताओं कुछ भी कैमरे में किलियर नहीं आ रहा ना कोई वीडियो ना कोई दील कुछ ने अच्छे से बना पाया बस हाँ यह कि दर्शन तो हो गए अच्छे से बाकी अगर सुबह जल्दी ना निकला तो मैं कोशिश करूंगा कि सुबह कुछ अच्छी सी वीडियो गणा हूं और अब तो हम अपना टैंट कर लिया है हमने अब हम लेखने कि यह तैंजार है तो तो गुरु मोर्निंग दोस्तों और अभी हम यहा अब है मोसम फराब है तो वीडियो वगरा हो नहीं पाने की तो जैवाबा के दार नात्व जैसी भगवान की मर्जी कि मिलते हैं फिर आपको आगे चलके तो भाई यो पारिश में सफर है जारी जल्दी जल्दी नीचे पहुँचने की पोशिस और सोचा था तो अरते टाइम सोट कट लें लेकिन बारिश की हो जैसे सोट कट तो सब खराब है तो अरतों लंबे रास्ते से ही चलना पड़ गया